पुराने मटके को आप कूड़े में फेंक देते होंगे, लेकिन मैं इनको नहीं फेंकती हूँ। मैं इनको अपने गार्डन में यूज़ कर लेती हूँ। ये वाला मटका मैं दूसरी बार यूज़ कर रही हूँ और इसमें हम क्या लगाने वाले हैं, जो मैं काम कर रही हूँ वो काम आपको भी पंद्रह फरवरी से पहले करना है। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। देखिए ये वाला जो मटका है ये आधा मटका है। जब मैंने अपने गार्डन के लिए मटकों से ही फाउंटेन बनाया था उस टाइम मैंने ये मटका लिया था, लेकिन ये आधा मटका बच गया था, इसका यूज़ नहीं हुआ, तभी मैंने इसको यूज किया था। इसमें मैंने क्या लगाया था वो आपको दिखाऊंगी। देखिए ये जो मिट्टी है ये इसी मटके में डली हुई थी। एक बार मैंने इसको साफ़ किया है। देखिए पहले मैंने जब यूज किया तो इसमें मैंने जो अपनी उगी हुई प्याज होती हैं, गली सड़ी प्याज होती हैं, वो लगाई थी ऐसे ही कचरा भर के, और इसमें छोटी-छोटी मैंने लहसुन की कलियां भी लगाई थी। तो देखिए कल मैंने ये हार्वेस्ट कर ली है, आपको दिखा रही हूँ। ऐसे मैंने हार्वेस्ट किया था, ये सभी मैंने निकाल ली थी। और देखिए ये मैंने इसलिए निकाली थी क्योंकि ये अभी सूखी सूखी होने लग गई थी और इसकी सभी जो ये पत्तियां हैं इनको मैं कट कर लूँगी, सब्जी में डाल लूँगी और ये प्याज भी मैं निकालने वाली हूँ क्योंकि आगे नेक्स्ट में हम समर की सब्जियां भी लगाने वाले हैं। तो कल मैंने जो काम किया अगर आपने नहीं देखा है तो आप वो देख सकते हैं। देखिए ये प्याज भी मैंने ऐसे ही लगाई थी। और फ्रेंड्स आधा मटका एक और था मेरे पास, उसमें तो मैंने मिनी बीच ही बनाया था, यानी समुद्र के किनारे का जो एरिया होता है वो DIY तैयार किया था। तो अगर आपके पास पुराने मटके पड़े हैं, आधे ऐसे पड़े हैं, तो इनको आप गार्डन में कैसे रीयूज कर सकते हैं आपको बताऊंगी मैं। और एक दो तीन चीज़ों का और यूज करना बताऊंगी आपको, कबाड़ से कैसे जुगाड़ करना है। देखिए ये वाला जो प्लांट है ये मोश रोज़ के प्लांट है, ये अभी सूख गए हैं। पहले मैंने इनको ऐसे पुराने तसले में लगाए हुए थे। देखिए अच्छी फ्लावरिंग हो रही थी और ये सुबह का टाइम था इसलिए फ्लावर खिले नहीं। और उसके बाद मैंने देखो तसले का दोबारा रीयूज़ किया है। क्या किया है मैंने, तसले को पेंट किया है, उसके चारों तरफ मैंने फॉइल पेपर लगाया है और फॉइल पेपर लगाने के बाद मैंने इसमें ये अपने भगवान जी को बिठाया है, मंदिर बना दिया है। ये DIY मंदिर में मैंने सभी वेस्ट चीज़ों का रीयूज़ किया है। लकड़ी से मैंने नलका बनाया है और एक अपने वेस्ट डब्बी को ऐसे उल्टा रख के और मैंने लक्ष्मी गणेश जी की मूर्तियाँ रख दी हैं, भगवान जी को यहाँ पे बिठा दिया है। ये मूर्ति भी पुरानी थी, इसको भी मैंने पेंट किया है। देखिए ये जो तसला है ये पुराना था और पेंट करने के बाद और मैंने इसको ऐसे फॉइल पेपर लपेट के ही बनाया था। तो देखिए मैंने आपको तसले का यूज़ दिखा दिया और मटके का भी देखिए आपको बता दिया।
मैंने क्या वेजिटेबल्स लगाई थी। देखिए ये वाले जो हैं ये हरे हरे हैं, यानी ये सूखे हुए नहीं हैं। मैं इस मटके में इनको यूँ का यूँ रख दूँगी और रखने के बाद मैं क्या कर रही हूँ देखना फ्रेंड्स, ये मैंने एक थैले में डाल के रखे हुए थे, थोड़ा बहुत कभी-कभी पानी भी डाल देती थी। तो अभी बारिश का मौसम था, दो चार दिन पहले बारिश आई तो उसका पानी गिरा तो ये और हरे हरे हो गए हैं, यानी इनमें फुटाव हो चुका है। तो इसमें मेरे जो हैं सभी फ्लावर वाले प्लांट हैं, यानी कलर कलर बहुत सारे थे इसमें, पिंक भी है, डार्क पिंक भी है, लाइट पिंक भी है और वाइट भी है। तो इसमें तीन कलर थे मेरे, तीन के भी चार होएँगे, तो मैंने ये फेंके नहीं है। तो ये सर्दियों में डोरमेंसी में चले जाते हैं मोस्ट रोज़, तो आप इनको सेव कर लेते हैं। तो अभी फरवरी यानी पंद्रह फरवरी से पहले पहले आप ये काम ज़रूर कर लें। अगर आपके पुराने मोस्ट रोज़ हैं तो ऐसे सूखे हुए हैं तो उनको सबसे पहले आप प्रून कर लें, यानी उनकी जो सूखी हुई पत्तियां हैं उनको हटा लें। और अगर आपके पास बीज हैं, इनके छोटे-छोटे बीज होते हैं, बीज हैं तो उनसे भी आप लगा सकते हैं। और पंद्रह फरवरी के बाद तो आप इनकी कटिंग भी लगा सकते हैं, कटिंग भी अच्छे से ग्रो हो जाएगी। लेकिन मैं क्या कर रही हूँ, मैं इस टूटे हुए मटके में ही इसको लगा के ऐसे प्रून कर रही हूँ। ये दस दिन में ही अच्छे से ग्रो होएंगे और फिर इसी से ही मैं बहुत सारी कटिंग बना लूँगी, यानी बहुत सारे पौधे बना लूँगी। देखिए इसकी जो पतली पतली ये टहनियाँ हैं ये अभी ग्रीन है, यानी बिल्कुल ही सूखी हुई नहीं है। ऊपर से जो है ये ऐसी टहनियाँ सूख गई हैं, तो इनको हमें हटाना है। आपके पास जो भी पौधा हो, पर्सलिन का हो, पोर्चुला का हो, उसमें ये काम आपको पंद्रह फरवरी से पहले पहले कर लेने हैं। यानी आपको अपने प्लांट्स की ऐसे प्रूनिंग करनी है, सूखी पत्तियों को हटा देना है और खाद भी दे सकते हैं थोड़ी बहुत, और थोड़ी बहुत गुड़ाई भी कर सकते हैं। तो मैंने तीन गमलों में भी गुड़ाई की करी है और उनमें खाद दे दी है, वो मैंने शॉर्ट में दिखाया था। यानी मोस्ट रोज़ पे आपको क्या काम करना है वो मैंने शॉर्ट में दिखाया था। तो देखिए मैंने इसमें मिट्टी भर के और ये लगा दिया अपना, तो ये दस दिन के अंदर मेरा अच्छे से ग्रो हो जाएगा। कुछ तो इसमें छोटी-छोटी ऐसे पत्तियां निकल भी आई हैं। अब आपको क्या करना है, ऐसे लगाने के बाद, कटिंग करने के बाद आप खाद दे दें, लेकिन मैं खाद नहीं दूंगी, खाद मैं बाद में दूंगी। अभी मैं इसमें पानी डाल रही हूँ और टाइम टू टाइम अगर आप इसमें पानी डालते रहेंगे, अभी सूखने मत दे तो पानी डालते रहेंगे तो ये अच्छे से ग्रो होएंगे। देखिए ये जो प्लांट है ये सेकुलेंट वैरायटी का है, पानी वैसे इसको कम देना होता है, लेकिन अभी का जो मौसम है वो धूप वाला है, यानी धूप निकलनी शुरू हो गई है। हमारे यहाँ तो तीन दिन से काफ़ी तेज़ धूप आ रही है, तो दिन में पौधे सूख जाते हैं, तो पानी डालना बेहद ही ज़रूरी है। अगर आपके यहाँ बारिश का मौसम है तो पानी की फिर तो आवश्यकता ही नहीं।
और ये बची हुई जो है, इनको भी मैं नहीं फेंकने वाली हूँ फ्रेंड्स। मैं कोई भी पौधा हो, कोई भी कबाड़ हो, उसको नहीं फेंकती हूँ, उसका भी रीयूज़ करती हूँ, उसको भी अपने गार्डन में लगा ही लेती हूँ। देखिए, इसमें छोटी छोटी मैं टहनियाँ भी निकालूँगी और कुछ पौधे इस वेस्ट डब्बे में लगा दूँगी। ये भी ऐसे ही तेल का डब्बा था और टॉफ़ियों के डब्बे थे, कुछ मैंने DIY किए थे, एक वीडियो में शेयर किए थे। तो ऐसे दो दो लीटर के डब्बे पड़े होते हैं तो इनको भी गार्डन में आप थोड़ा बहुत पेंट करके यूज़ कर सकते हैं। और ये जो पेंट है मैंने छः महीने पहले किया था और अभी भी नहीं उतरा है तो मैं कौन सा पेंट करती हूँ आपको मैंने कई बार बताया है और एक पेंट पे मैंने वीडियो भी बना रखी है पूरा ही कि कौन से गमले पे और कौन से प्लास्टिक बोतल पे प्लांटर पे हमें पेंट करना चाहिए और कैसे करना चाहिए, पूरा ही डिटेल मैंने बनाया हुआ है। तो देखिए इसको थोड़ा बहुत मैं पहले ही कट कर रही हूँ और फिर इसमें लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स पंद्रह फरवरी से पहले पहले आपको ये काम ज़रूर करना है। अपने मोश रोज हो, पर्सलिन हो, सभी को आप ऐसे प्रून कर दें, यानी सूखी हुई पत्तियों को ही हटाना है। उसके बाद उसकी गुड़ाई करें, उसके बाद उसमें कोई भी खाद दे दे, उसके बाद उसमें आप पानी दे और फिर जब प्लांट अच्छे से ग्रो हुए तो आप उसको कटिंग से लगा लें। आपके गार्डन में ढेरों पौधे हो जाएँगे। इसमें मेरे बहुत सारे कलर हैं, इसीलिए मैंने इसको फेंका नहीं, इसको एक बड़े से थैले में डाल के ऐसे रख दिया था, उसमें बीच बीच में पानी गिरता रहता था और ऐसे ये मेरा प्लांट बचा रहा। अभी आपको अपडेट भी दिखाऊँगी दस दिन के बाद मेरा जो ये प्लांट कितना अच्छा ग्रो होएगा। और ये जो हमारा मटका है पुराना, देखिए ये जब इसमें ग्रो होएगा तो हमारा मटका दिखेगा भी नहीं। और अगर आपको कटिंग लगानी है, कटिंग सेव करनी है, कोई बीज लगाने हैं, तो भी आप ऐसे पुराने मटके का रीयूज कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कई बार कमेंट आते हैं कि ऐसे कबाड़ को मत रखो या कबाड़ गंदे लगते हैं। देखिए, अगर आपको फ्री में गार्डनिंग करनी है, Zero बजट में करनी है, कम खर्चे में करनी है, तो आप ऐसे शुरुआत कर सकते हैं। वेस्ट मटेरियल का रीयूज़ करें। और अगर आपको ये बद्दे लगते हैं गार्डन में तो आप इनको ऐसी जगह पे रख दें जहाँ से ये सामने दिखते ना हो, इनको अलग जगह पे रख सकते हैं। तो मैं इनको बिल्कुल ही बैक में रखने वाली हूँ, मेरे गार्डन में ये दिखेंगे नहीं, तो मैं इनको कहाँ पे रखूँगी वो भी दिखाऊँगी। और आगे मैं आपको और भी आइडिया देने वाली हूँ, वीडियो में बने रहे, आप क्या-क्या रीयूज़ कर सकते हैं मोश रोज के लिए। तो देखिए छोटी-छोटी टहनियाँ मैंने इनमें से निकालनी है जो अच्छी सी ग्रीन ग्रीन है, तो इनको मैं कटिंग लगा दूँगी। देखते हैं कटिंग ग्रो होती है नहीं होती है, तो कोई गमले में इनको मैं लगा दूँगी। अभी फ्रेंड्स आपको एक आइडिया देती हूँ, मेरे पास दो बाइक के टायर थे, उनको जोड़ के मैंने ये प्लांट लगाए हुए हैं। देखिए मैंने बीच में पर्पल हार्ट और टर्टल वाइन लगाई थी और इसके चारों तरफ बोतल लगाई थी। बोतल में मैंने मोश रोज लगाया था और ये पर्सलिन ही लगाए हुए थे। तो ऐसे वेस्ट में भी आप लगा सकते हैं। थर्माकोल की सीट पड़ी है तो उसमें भी ये मोश रोज लगा सकते हैं। और अगर ऐसे पाइप पड़े हैं, PVC पाइप को कट करके भी ऐसे आप लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने अपना पौधा लगाने के बाद इसको यहाँ पे रखा हुआ है। यहाँ पे मेरे ग्रो बैग हैं और ये मेरे गार्डन के दूसरी साइड है। तो ये छज्जे पे रखे हुए हैं मैंने और साथ में पोर्च है तो ये दिखाई नहीं देते हैं। कोई अगर अंदर आके इधर देखता है तो ही दिखते हैं। लेकिन जब अच्छे से ग्रोथ होएगी तो इसमें फ्लावर आएँगे तो फिर आप इसको गार्डन में रख सकते हैं। तो ये मटके ज़्यादा गंदे नहीं लगते हैं। मैंने इस पर पेंट कर दिया था रेड कलर का और इसका यूज़ मैंने एक बार कर लिया पहले और एक आधे मटके का मैंने वो बताया था कि मिनी गार्डन सा बनाया हुआ है, वो तो मेरे गार्डन में रखा हुआ है मिनी जू। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.